नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का YouTube channel Kuchaman online classes पर। ptet 2024 जो विज्ञप्ति है वो आ चुकी है, फॉर्म भरे जा, जा रहे हैं दोस्तों, और इसी भर्ती को लेकर कंप्लीट तैयारी है वो आपके सामने रहेगी, जिसके अंदर आज हम जो लेकर आए हैं जो चार सब्जेक्ट आपके जो पेपर है उसमें आने वाले हैं, उनमें से एक हिंदी विषय है, हिंदी या इंग्लिश इनमें से एक आपको चॉइस करनी है, लेकिन हिंदी ज्यादातर राजस्थान के जो स्टूडेंट है वो हिंदी लेते हैं और हिंदी की ये क्लास है और हिंदी का मॉडल पेपर है जिसमें पूरे 50 क्वेश्चन जो 2023 के अंदर पूछे गए, यानी 2023 का जो पेपर होता है उसके अंदर जो हिंदी के क्वेश्चन आते हैं वो आपके सामने रहेंगे। किस प्रकार के क्वेश्चन एग्जाम में आएंगे वो इन क्वेश्चनों के बाद आपको पता चल जाएगा। तो पहला काम आपका रहेगा वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करने का। तो जो भी साथी जुड़े हुए हैं ना, ये कार्य जरूर कर दीजिए दोस्तों, और चैनल को सब्सक्राइब करके अपने साथियों को भी जोड़िए, क्योंकि कंप्लीट ptet 2024, ptet 2024 complete course app में उपलब्ध है। और ऐप है वो आपको कहां से डाउनलोड करनी है, उसके लिए आपको जाना होगा डिस्क्रिप्शन में। डिस्क्रिप्शन में ऐप का लिंक दिया हुआ है जहां से आपको ऐप डाउनलोड करनी है। ऐप के स्टोर में जाना है, वहां पर कंप्लीट के कंप्लीट कोर्स है वो अवेलेबल है, जिसके अंदर लाइव क्लास मिलेगी, जो क्लास नोट्स रहेंगे वो मिलेंगे, क्वेश्चन आंसर मिलेंगे और मॉडल पेपर आपको मिलेंगे दोस्तों। पहला क्वेश्चन, इस विकल्प में सब युग्म का अर्थभेद सही नहीं है। सबल संबल, सबल का शक्तिशाली, संबल का सहारा, सही है। ही हाई, ही का हृदय होता है, हाई का घोड़ा होता है। हेम हिम, हेम का अर्थ होता है स्वर्ण, जबकि हिम का अर्थ बर्फ होता है, पर्वत नहीं होता है। तो आपका सी ऑप्शन यहां पर असुमेलित है। शोक का अर्थ दुख होता है और शोक का अर्थ आदत होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, छछूंदर के सिर पर चमेली का तेल कहावत का सही अर्थ बताइए। एक चीज और ध्यान से देख लेना, टेलीग्राम है जिसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में, जो यहां पर यूट्यूब के ऊपर जो भी मॉडल पेपर होंगे, जो भी क्वेश्चन आंसर की क्लासें रहेगी, उनकी जो पीडीएफ है वो अगर आपको लेनी है तो टेलीग्राम ज्वाइन कर लेना आज ही, और लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है दोस्तों। तो छछूंदर के सिर पर चमेली का तेल कहावत का सही अर्थ बताना है। योग्य पात्र को अच्छी वस्तु की प्राप्ति, अयोग्य पात्र को अच्छी वस्तु की प्राप्ति, तेल की खुशबू या सिर में दर्द होना। छछूंदर के सिर चमेली का तेल, यरा। अयोग्य जो व्यक्ति है, अयोग्य जो पात्र है, उसको ऐसी वस्तु मिलना, अच्छी वस्तु मिलना जिसको उसके पास उसकी आवश्यकता ही नहीं हो, यानी अयोग्य पात्र को अच्छी वस्तु की प्राप्ति। नेक्स्ट, टाट टलटना, टाट टलटना मुहावरे का अर्थ होगा चालाकी से ले लेना, बेकार का काम करना, दिवाला निकलना, बेइज्जत करना। टाट टलटना मुहावरे का अर्थ होता है दिवाला निकलना। सी ऑप्शन है जो सही रहेगा। निम्नलिखित में से किस विकल्प के सभी शब्दों में उपसर्ग व प्रत्यय दोनों का प्रयोग हुआ है? यहां पर कुल मिलाकर आपको आठ शब्द दिए गए हैं, जिनमें ऐसे शब्द बताने हैं, ऐसा ऑप्शन सही बताना है जिसमें उपसर्ग भी लगा हुआ हो, जिसमें प्रत्यय भी लगा हुआ हो। और ये जो 50 क्वेश्चन है 2023 का जो पेपर बना था, 2023 का पेपर था, उसमें आए हुए हैं PTET के अंदर, वो ही क्वेश्चन है। यहां पर देखिए अभिमुख, अभिमुख में नहीं है, अधिकार, अधिकार इसमें भी नहीं है, प्रतिनिधित्व, प्रतिनिधित्व में प्रतित्व, पारिश्रमिक इक, तो उपसर्ग भी है प्रत्यय भी है, उपसर्ग भी है प्रत्यय भी है, मतलब सी ऑप्शन आपका सही रहेगा। इस सब में आवट प्रत्यय नहीं है, रुकावट, महावट, सजावट, थकावट, ये आवट प्रत्यय ऐसा प्रत्यय है जो हर साल PTET में पूछा जाता है। और आवट प्रत्यय यहां पर देखिए रुकावट, रुक प्लस आवट सही है, मह प्लस आवट, मह कोई शब्द नहीं होता है, तो महावट में आवट प्रत्यय नहीं लगा हुआ, ऑप्शन बी सही रहेगा। निम्न में से किस शब्द का संधि विच्छेद सही नहीं है? सम प्लस विधान, नम प्लस कार, महा प्लस उष्ण, गा प्लस अंक। तो यहां पर देखिए पूछा क्या है, सम, संविधान, संविधान, नमस्कार, महाउष्ण, महुषण हो जाएगा। गा प्लस अंक क्या होगा? क्या गाय का होगा क्या? ये नहीं होगा, तो ये गलत दिया हुआ है आपका। चौथा डी ऑप्शन सही रहेगा। समुद्रमी शब्द की संधि से बना हुआ दीर्घ, वृद्धि, गुण या यण। समुद्रमी, समुद्र प्लस उर्मी, यहां पर आराम से देखिए और फिर उत्तर कमेंट कीजिए। एक मात्रा ऊपर लगी हुई है, आराम से आप बता सकते हो एक मात्रा। तो प्यारे मित्रों ऐसी ट्रिक है जिनसे आप सिर्फ और सिर्फ ट्रिक पढ़ो, यानी कि 10 मिनट के अंदर पूरी स्वर संधि याद करो, 10 मिनट स्वर संधि, और वो आज याद करोगे ना आजीवन याद रहेगी। ऐसी ट्रिकें ही कोर्स में है, तो उसके लिए आपको ऐप पर जाना होगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, प्ले स्टोर पे मत जाना, सीधा डिस्क्रिप्शन में जाना और डिस्क्रिप्शन की जो ऐप है वो ही डाउनलोड करनी है। समुद्रमी शब्द की संधि से बना हुआ है तो सही रहेगा ऑप्शन सी, समुद्र प्लस उर्मी, गुण संधि यहां पर है।
इनमें से कौन सा बहुव्रीहि समास का उदाहरण नहीं है? नीलकंठ, गिरिधारी, चंद्रभाल, कमल नयन। बहुव्रीहि समास, बहुव्रीहि समास यानी तृतीय अर्थ जहां पर निकले, तीसरा अर्थ जहां पर निकले, नीलकंठ, गिरिधारी, चंद्रभाल और कमल नयन। कमल नयन, कमल के समान नयन, यहां पर क्या बहुव्रीहि है क्या? नहीं है। तो कौन सा समास है? कमेंट करके बता दो एक बार, आप भी तो कमेंट करो जल्दी से। नेक्स्ट, किसी सार्थक शब्द का प्रयोग वाक्य में होता है तो उसे कहते हैं शब्द, पद, शब्द, वाक्य या प्रयोक्ति। किसी सार्थक शब्द का प्रयोग अगर वाक्य में होता है तो उसे क्या कहते हैं? उसे क्या कहते हैं? पद कहते हैं। ऑप्शन ए सही रहेगा। नेक्स्ट है, इनमें से सकर्मक क्रिया का उदाहरण नहीं है। सकर्मक क्रिया किसमें नहीं है? रमेश कविता लिखता है, अध्यापक पुस्तक लाता है, मोहन रोता है, मां रोटी पकाती है। पूछा है सकर्मक क्रिया का उदाहरण कौन सा नहीं है। अच्छा और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए यह रहेगा। तो देखिए सकर्मक जहां पर कर्म हो, सकर्मक, रमेश कविता लिखता है सकर्मक है, अध्यापक पुस्तक लाता है पुस्तक है, मोहन रोता है, यह नहीं है सकर्मक का। ऑप्शन सी सही रहेगा। इस विकल्प में पुल्लिंग शब्द नहीं है, पुल्लिंग नहीं है। मोती नियम, अनुमान विहार, मिठास उदासी, साधन पोषण। पूछा क्या है? पुल्लिंग शब्द नहीं है। मोती नियम है, अनुमान विहार दोनों पुल्लिंग है, मिठास उदासी, उदासी पुल्लिंग है क्या? मिठास पुल्लिंग है क्या? है, तो उदासी तो नहीं है ना, तो सी ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट, निम्नलिखित शब्दों पर विचार कीजिए, अतिशयोक्ति, दुर्गति, ज्योत्सना और निरदि। अब पूछा क्या है, जो सब शुद्ध है ना वो बताने। अतिशयोक्ति आपकी एकदम सही है, दुर्गति इस प्रकार लिखते हो या इस प्रकार लिखते हो तो ये गलत है। ज्योत्सना सही है, ज्योत्सना एकदम सही है, और निरद्दी भी सही है, निरद्दी। पहला, तीसरा, चौथा, ऑप्शन सी यहां पे सही रहेगा। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस विकल्प में मिश्र वाक्य नहीं है? जो मिश्र वाक्य नहीं है वो आपको यहां पर बताना है। चलिए पहला, उसने कहा कि मैं निर्दोष हूं, उसने कहा कि मैं निर्दोष हूं, मिश्र वाक्य है। रमेश चित्र दिखा रहा है, और और क्या मिश्र में लगता है? नहीं, किसमें लगता है? संयुक्त में, तो ये संयुक्त वाक्य हो गया और यही नहीं है मिश्र वाक्य। नेक्स्ट, व्याकरण की दृष्टि से निम्न में से कौन सा शुद्ध वाक्य है? फल बच्चे को काट कर खिलाओ, वह वह मेरे बाद पैदा हुआ था, कृष्णा राधा रास कर रही है, क्या आप ये पत्र पढ़ लिए हैं? व्याकरण की दृष्टि से कौन सा शुद्ध वाक्य है वो आपको यहां पर बताना है। पहला, फल बच्चे को काट कर खिलाओ, बच्चे को फल काट कर खिलाओ, ऐसा होगा ना, तो गलत हो गया। वह मेरे बाद पैदा हुआ था, वह मेरे बाद पैदा हुआ था, व्याकरण की दृष्टि से सही है बी वाला।
किस वाक्यांश के लिए प्रयुक्त शब्द सार्थक नहीं है? चलिए देखिए, बरसात के चार महीने चातुर्मास से तीन वेदों को जानने वाला त्रिवेदी, जिसकी इच्छा की गई हो, परिहार्य, शक्ति का उपासक शाक्त। तो प्रयुक्त वाक्य सार्थक इसमें नहीं है, पहला सही है, दूसरा सही है। जिसकी इच्छा की गई हो प्रियार्य कहलाता है क्या? सी ऑप्शन गलत है यहाँ पे। नेक्स्ट, रमा चलिया के में उद्देश्य क्या है? रमा चलिया उद्देश्य पूछा है इन तीनों में से, रमा चलिया में उद्देश्य क्या है वो आपको बताना है। उद्देश्य क्या है? रमा, ऑप्शन बी सही रहेगा। नेक्स्ट, एक मूल शब्द से दूसरा नया शब्द बनाने की प्रक्रिया को कहते हैं। एक मूल शब्द है उससे आप दूसरा नया शब्द बना रहे हैं तो क्या कहते हैं? प्रपत्ति, व्युत्पत्ति, निर्मिति या रीति। क्या कहा जाता है उसे बताइए जल्दी से। उसे कहा जाता है व्युत्पत्ति। व्युत्पत्ति, बी ऑप्शन सही रहेगा। जिस धातु से सूचित होने वाला व्यापार और उसका फल कर्ता पर ही पड़े, जिस धातु से सूचित होने वाला व्यापार और उसका फल कर्ता पर ही पड़े कहलाती है अकर्मक, सकर्मक, सजातीय, विजातीय। क्या कहलाती है? तो यह कहलाती है अकर्मक क्रिया। ऑप्शन ए सही रहेगा। जब एक ही शब्द भेद के दो शब्दों के बीच में समुच्चय बोधक न हो तब सही चिन्ह का प्रयोग होता है। पूर्ण विराम, अर्धविराम, अल्प विराम, आश्चर्य चिन्ह। जब एक ही शब्द भेद के दो शब्दों के बीच में पूर्ण समुच्चय बोधक नहीं लगा हुआ हो तो ऐसी स्थिति के अंदर वहां पर अल्प विराम का प्रयोग है वो किया जाता है दोस्तों। तौलिया किस भाषा का शब्द है? पुर्तगाली, अंग्रेजी, बांग्ला या उर्दू? तौलिया नहाते वक्त काम में लेते हो, लेकिन तौलिया एक विदेशी भाषा का शब्द है। किसका है? पुर्तगाली का। किसका है? पुर्तगाली का। का प्रयोग एक विभाग से दूसरे विभाग को तथा अपने संबंध तथा अधीनस्थ कार्यालयों के साथ होता है। किसका? अर्ध सरकारी पत्र, परिपत्र, कार्यालय ज्ञापन या सरकारी पत्र। एक विभाग से दूसरे विभाग अपने संबंध तथा अधीनस्थ कार्यालयों के साथ होता है, उस पत्र को क्या कहा जाता है? उस पत्र को कहते हैं कार्यालय ज्ञापन। सी ऑप्शन सही रहेगा। निम्न में से कौन सा शब्द तद्भव है? सांझ, मिक्षा, शिला, कूप। तो पूछा क्या है कि तद्भव शब्द कौन सा है? तद्भव यहां पे आपका ये रहा सांझ, तद्भव है, तत्सम तद्भव। नेक्स्ट, बाह्य प्रयत्न के ग्यारह भेदों में दो प्रकार है। बाह्य प्रयत्न के ग्यारह भेद होते हैं, उनमें से दो प्रकार कौन कौन से हैं? विवृत स्पष्ट नहीं है, अघोष सघोष है, ये रहे, तो बी ऑप्शन सही रहेगा। अगर वह काम करता होता तो तब तक चतुर हो जाता। अगर वह काम करता होता तो अब तक चतुर हो जाता। में है संभाव्य वर्तमान काल, संदिग्ध वर्तमान काल, अपूर्ण संकेतार्थ या अपूर्ण भूतकाल।
कौन सा है? संकेत कर रहे हैं कि अगर वो काम करता होता तो अब तक चतुर हो जाता, मतलब अपूर्ण संकेतार्थ है यहां पे, सी ऑप्शन सही रहेगा। जातिवाचक संज्ञा का उदाहरण है घर, धीरज, पीड़ा, दौड़। जाति, जाति का जहां पर बोध हो तो घर, घर किसका? एक जाति का बोध कराता है, ऑप्शन ए सही रहेगा। जातिवाचक संज्ञा का उदाहरण है 25 और 26 सेम ही क्वेश्चन है और सेम ही क्वेश्चन टाइप हो गए साथियों। अगला क्वेश्चन, तदित प्रत्यय के योग से बना शब्द। तदित प्रत्यय के योग से बना शब्द मनगंडत, पियक्कड़, खाऊ, कुंभकार। तदित प्रत्यय से कौन सा शब्द है वो बना हुआ है? यहाँ पे कौन सा बना हुआ है? कुंभकार। डी ऑप्शन सही रहेगा। अनिश्चयवाचक सर्वनाम का उदाहरण कौन सा है? अनिश्चय, नाम से पता कर लो, तो कोई, कौन, क्या। अनिश्चय, अनिश्चय की बात हो रही है और अनिश्चय की जहां पर बात हो सो तो नहीं है कोई, अब कोई अनिश्चय है ना। अगला क्वेश्चन, पांच वटु का समाहार को अंकित करता सार्थक शब्द। पांच वटु का, पांच वटु का समूहार क्या कहते हैं? पंचानन, पंचामृत, पंचवट या पंचमी। पांच वटु का समाहार को अंकित करता सार्थक शब्द कौन सा है? तो ये रहा, यानी एक शब्द की बात हो रहा है यहाँ पे कि एक शब्द बताओ, और एक शब्द में यहाँ पे सही रहेगा पंचवट, सी ऑप्शन सही रहेगा। कोड में खाज होना मुहावरे का अर्थ है। कोड में खाज होना जो मुहावरा है इसका अर्थ क्या है? एक दुख पर दूसरा दुख होना, बुरी तरह पीछे पड़ना। कोड, कोड एक रोग होता है और उस पर खाज होना मतलब क्या होगा कि एक तो दुख था और ऊपर से दूसरा दुख आ जाना, एक दुख पर दूसरा दुख होना। दोस्तों निम्नलिखित में से किस विकल्प में संयुक्त वाक्य है वो बताना है। काम पूरा करो और जाओ, यदि काम पूरा नहीं हुआ है तो शिक्षा होगी। ज्यादा बारिश होने पर सब बर्बाद हो जाएगा, उसने गलत काम करके उससे कमाया। बताइए यहां पे संयुक्त पूछा है, मिश्र वाक्य नहीं पूछा है कि संयुक्त वाक्य किसमें है वो आपको बताना। तो पहला देखिए और लगा हुआ है मतलब संयुक्त है, काम पूरा करो और जाओ, यह संयुक्त वाक्य है दोस्तों। निम्नलिखित में से कौन से शब्द की वर्तनी शुद्ध है? व्यवहारिक, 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 यानी कि व्यवहारिक कैसे लिखा जाता है वो आपको यहां से पूछा जा रहा है। तो जब कभी भी व्यवहारिक लिखो ना तो कभी भी वे या मत कर देना, या करते ही गलत हो जाएगा। वे है, यह हो गया, फिर वापस वह हारिक, यह शुद्ध है। अब ऑप्शन कौन सा है यहां पे? यह रहा, सी ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट, उल्लास और परोपकार का भाव मन में लाने से कौन सा परिवर्तन नहीं होगा? उल्लास और परोपकार का भाव मन में लागने से चिंता नष्ट हो जाएगी, सुख दुख का अभाव हो जाएगा, व्यापार स्वयं आपकी ओर उमड़ा आएगा, मित्र आपसे मिलने के लिए लालायित होंगे। उल्लास और परोपकार का भाव मन में लाने से कौन सा परिवर्तन नहीं होगा?
उल्लास और परोपकार का भाव लेकर आने तो चिंता नष्ट हो जाती है। सुख दुख का अभाव नहीं, सुख दुख का पता ही नहीं चलेगा, अभाव ये गलत है, बी ऑप्शन सही रहेगा। आपका व्यवसाय दिन दुनी दुनी रात चौगुनी उन्नति करेगा। दिन दुनी रात चौगुनी उन्नति मुहावरे का कौन सा सही अर्थ है? दिन ईद और रात सभी रात होना, दिन फिर जाना, दिन भारी हो जाना, अच्छी तरक्की होना। दिन दुनी रात चौगुनी मतलब मतलब होगा अच्छी तरक्की होना। डी ऑप्शन सही रहेगा। आनंद से परिपूर्ण आत्मा वाले मनुष्य के संपर्क से कौन सा प्रभाव पड़ता है? आनंद से परिपूर्ण आत्मा वाले मनुष्य के संपर्क से कौन सा प्रभाव पड़ता है? यह क्वेश्चन भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। देखिए, आनंद से परिपूर्ण आत्मा वाले मनुष्य के संपर्क से लोग मुस्कान द्वारा उसका स्वागत करते हैं, कुछ लोग निराशा के कूप में डूब जाते हैं। वार्तालाप करते हुए लोग असीम विकलता का अनुभव करते हैं और संपूर्ण वातावरण में निराशा और अवसन्नता सी प्रसारित हो जाती है। आनंद से परिपूर्ण आत्मा वाले मनुष्य से संपर्क से कौन सा प्रभाव? लोग मुस्कान के द्वारा उसका स्वागत करते हैं। आपको व्यापार के पीछे नहीं भागना पड़ेगा यदि आप व्यापार में चतुराई से काम करेंगे, आनंद से परिपूर्ण आत्मा वाले मनुष्य से मिलेंगे, अपना स्वभाव प्रसन्नता में, उल्लास में और हर्ष सम्मिलित बना लेंगे और जीवन में निराशा के कारणों का विश्लेषण करेंगे। तो ये रहा, व्यापार के पीछे नहीं भागना पड़ेगा, अपना स्वभाव प्रसन्नता में, उल्लास में और हर्ष समन्वित बना लेंगे। तो दोस्तों, अनुच्छेद का उपयुक्त शीर्षक है, अनुच्छेद का उपयुक्त शीर्षक मानसिक शक्ति, उल्लास परोपकार की महत्ता, आशावादिता, जीवन के प्रति स्वस्थ दृष्टिकोण। अनुच्छेद का उपयुक्त शीर्षक है जीवन के प्रति स्वस्थ दृष्टिकोण, डी ऑप्शन। इस विकल्प में दोनों वर्ण अल्प प्राण है, थ, ज, थ, थ, क, ग, ए, आ, अल्प प्राण की बात हो रही है कि किस विकल्प में दोनों के दोनों अल्प प्राण है। अल्प प्राण पहला तीसरा, पहला तीसरा पांचवा वर्ण होते हैं ना, तो यहाँ पे पहला तीसरा किसमें, ये रहा, सी ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द देशज नहीं है? तेंदुआ, कचोट, करवट, कंचन। यानी कि ऐसा शब्द जो देशज नहीं है, विदेशी है, वो आपको पूछा है। यहां पर देखिए, तेंदुआ, कचोट, करवट, कंचन, कंचन विदेशी है, डी ऑप्शन सही रहेगा यहाँ पे। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से अर्धस्वर कौन सा है? ये, प, त्र, ज्ञ। अर्धस्वर पूछा है, अर्धस्वर, आधा स्वर, ये रहा, ये ऑप्शन ए आपका यहां पे सही रहेगा। किस विकल्प के सभी घोष ध्वनियां, सब किस विकल्प में सभी घोष ध्वनियां हैं? घोष ध्वनियां बतानी है, बता दो। घोष ध्वनियां तीसरी चौथी पांचवी होती है, तो देख लो क्या गए कोनी, ये रहा बी ऑप्शन, ग घ, तीसरी चौथी ध्वनि है ना ये। नेक्स्ट, इस विकल्प में सभी शब्द परस्पर पर्यायवाची नहीं है।
ऐसा विकल्प जिसमें पहला कुबेर, वैश्रवण, यक्ष राज, चाप धनु चपला, निर्वाण कैवल्य मुक्ति, रसना जीवा जीव। आपस में पर्यायवाची कुबेर, वैश्रवण, यशरा, यज्ञराज, ये तो है। चाप धनु चपला, धनु किसका है, चाप किसका है, चपला किसका, अलग अलग पर्यायवाची है ये तीनों। बी ऑप्शन सही रहेगा। इस विकल्प में इंट्रिक्शन शब्द के समकक्ष हिंदी पारिभाषिक शब्द सही है। एक क्वेश्चन ऐसा आता है जिसमें इंग्लिश का वर्ड दिया जाता है और उसका हिंदी अर्थ आपको पूछा जाता है। एक क्वेश्चन जरूर आपके पेपर में ऐसा आता है और यहाँ पे आपका सही रहेगा कि क्या पारिभाषिक शब्द सही है, इंटीग्रेशन क्या होगा, एकीकरण, ऑप्शन ए सही रहेगा। इस विकल्प में सभी शब्द परस्पर पर्यायवाची है, जो पर्यायवाची है वो बताना। पहला है शार्दुल केसरी गजराज, ये तो नहीं है। अनुपम अद्भुत अनूठा, आपस में पर्यायवाची है, अनुपम अद्भुत अनूठा। दोस्तों इस विकल्प में शब्द पर, परस्पर पर्यायवाची है, वापस पूछ लिया, और पर्यायवाची के तीन से चार क्वेश्चन पेपर में आते ही है। तो देखिए पहला है हृदय मन उरंग अलग होत गए, निकेतन सदन ग्रह अलग है, निकेतन शिक्षा के लिए काम में लेते हैं, सदन घर के लिए, और ग्रह ये तो ऊपर वाला हो गया। आम्र रसाल अमृत फल, ये तीनों एक के ही है आम के, तो सी ऑप्शन सही रहेगा। इस विकल्प में सभी शब्द परस्पर पर्यायवाची है। देखिए मीनाक्षी सुंदरी मछली, ये तो नहीं है। सुमन प्रसून पुहुप, ये तीनों आपस में क्या आपके पर्यायवाची, बी ऑप्शन सही है यहाँ पे। इस विकल्प में सही विलोम युग्म नहीं है, गलत विलोम है वो आपको यहां पर बताना है। अमावस्या पूर्णिमा, सदाचार दुराचार, एकत्र विकीर्ण, तीव्र, तीव्र धूर्त एक ही चीज हो गई है, तो तीव्र का धीमा होता, तो ये डी ऑप्शन वाला आपका गलत है यहाँ पे। नेक्स्ट, इस विकल्प में सही विलोम, यहां पर भी आपको सही विलोम है, सही विलोम है वो बताना है। पहला है आदर, आदर का विलोम होता है शुष्क, तो ये पहला ही सही हो गया आपका। इस विकल्प में सही विलोम युग्म है, जो सही है वो आपको बताना है यहाँ पे। समास, समास का व्यास होता है, विच्छेद होता है, समास तो व्यास तो नहीं होता। भोक्ता योग्य, भोक्ता योग्य, यह सही है आपका। पर्सन विपणन नहीं, पर्सन उदास, दुर्गम सुगम, ये भी गलत है, तो बी ऑप्शन सही रहेगा। इस विकल्प में शब्द युग्म का अर्थभेद सही नहीं है, का सही नहीं है वो बताना है। अनल अनिल, आग हवा, दामन दमन, आंचल दबाना, विपण और विपन, विपण पर्सन, विपन अवसादित, ये गलत दिया हुआ है, तो यहाँ पे सी ऑप्शन सही रहेगा। प्यारे मित्रों यहाँ पर जो हम देख रहे थे आज हमारे था हिंदी का प्रथम मॉडल पेपर, हिंदी का प्रथम मॉडल पेपर। और ये जो पेपर था ये 2023 वाला था, जो 2023 पेपर में क्वेश्चन आए थे ना हिंदी के, वो थे दोस्तों। पहली बात, जो स्तर था वो आपके सामने आ गया है। जो ये है इस मॉडल पेपर की जो पीडीएफ है ना, वो पीडीएफ आपको टेलीग्राम पे मिलेगी, समझ गए। और जो भी साथी जो PTET है ना, इस PTET की तैयारी कर रहे हैं या अब तैयारी में लग रहे हैं, उनसे यही कहना चाहता हूं कि कंप्लीट कोर्स है ना, कंप्लीट कोर्स वो ऐप पर उपलब्ध है। और ऐप की जो लिंक है और टेलीग्राम की जो लिंक है, दोनों की दोनों लिंक है ना, वो नीचे डिस्क्रिप्शन है ना उसमें दी हुई है। सभी साथी वहां से जाकर इनको डाउनलोड करें और बेहतरीन तैयारी करके इस बार PTET के माध्यम से अच्छी कॉलेज को प्राप्त करें दोस्तों। फिर से कहना चाहता हूं कि वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ कितने आपके 50 में से क्वेश्चन सही हुए वो कमेंट करके जरूर बताएं। सभी साथियों को बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।